हम जी दोस्तों कैसी हो आप सभी लोग मैं आपका पाई शौर अठा कर और साथ मैं तो दोस्तों मेरी तरफ से राम राम है हमारी तरफ से रादे रादे तो आज हम का जा रहे हैं आज हम जा रहे हैं रादारानी मंदिर जो कि ब्रिंदावन से 8 km की दोरी पर है और यह माट से थोड़ा सा पहले पढ़ता है जो कि तीन चार क्योमेटर है तो आज हम आपको लीला है बताएंगे वहाँ पर एक सरोवर कुंड है जिसका नाम है मान सरोवर और आज हमारे साथ है जाए जी आज है यह शुगंगांद गुष्वामी जी यह राधारान मंदिर के वसाई है तो अब जादा बाते ना करते हुए चलो सीद मंदर चलते हैं चले दोस्तों आप तास्ते कलब तो ठाई है चलिए जो दोस्तों यम्ना जी आ गई हमारी है आपी बहाव है वाली सब करतों यह सामने तब पूरा बढ़ा हुआ था आज तो फटी कहा है पानी थोड़ा सा कि मांट वाला रोड चल रहा है यह मांट वाला रास्ता है मैं साम से 10 किलमेटर यह नहीं मांट यहाथ है तो दोस्तों मंदिर शायद आ गया है कि कट हम लेने वाले हाँ आगे मंदिर आ मंदर के गेट में इंटरी कर लिया है यहां से पांसो मीटर तूर है नहीं मेला विला लग रादी है यह पर बिर वाले कापी है तो बढ़िया पार्किंग है अधि दोस्तों मंदर के अंदर हम आ चुके हैं गाड़ी हमने वहां पार्क कर दी है तो तो आप ही तेज है ब्रोक बढ़िया मंदर अभी यहां से दिख रहा है यह इस दर रहे हैं मhroun हुआ है हुआ है हुआ है कर पेसे मंदर में साफसवाई बहुत है यहां पर आपर वाइस अधी पर नीए अभी है यह वैसे विद्र रहती आप यह जाए अच्छा यहां पर आप इसा अन्या कि सबीर लोगों को पता निया जादा लोगों को बता हुने नहीं की बात नहीं जो इस्थान बुलाता है न वहीं लोग आते हैं अब आपका पहली बार आए हैं ना बरसा नेवी में कभी न गया हूं चार्पा चकर एक फ़ते में घूम रहा हूं पुरा चलिए बाइसा यहां बड़े हो हैं सरोवर ही सरोवर दोस्तों एक और सरोवर पूरा वहां पे था न वहीं है यह मतला कितना बड़ा होगा है यह आप देख सकते हैं यहां से लिखे वहां तक आप देख लोग साफ दोस्तों अभी मंदिर की परिक्रमा लगा रहे हैं जो यह सरोवर के चारो तरफ बनी हुई है अच्छा यह चीज बहुत अच्छी बना रहे हैं बैठने की यह चीजे जगह जगह हाँ जी दोस्तों तो रादे रादे हमने आपको दर्शन करा चुके मंदिर के और यह जो पीछे आप देख रहे हैं यह शरोवर है इसके वारे में जो यहां की लीला है वह आपको हमारे माराजी बताएंगे तो माराजी यह जहां पर अभी हम है यह स्थान जो आप यह सब्सक्राइब अब इसके एक स्थान गुप्त इसकी जो कथा आप देख सकते हैं कि यहां पर पॉलिक नहीं मैं सकता और इसकी जो कथा है वह ऐसे है कि Q एक वार रादराणी को भगवान से मान हो गया मान का मतलब सीधा अभिमान जहां पर अभिमान है वहां पर भगवान नहीं कहा जाता है कि उस समय जब देखा कि रादेका को मान हो गया तो उस लगा से वो लुप्त हो गया काना जी लुप्त हो गया अच्छा लुप्त का मतलब तो आप समझ लो गए नहीं है तो उसी जगह पे अलतर द्यान बोलते हैं इस जगह पे आप समझ लो कि अभी दिन का समय है आपको सब पता है कि हम ख़र हुए है यह आप है लेकिन इस समय रात का समय हो अंदेरा हो गया हो आप भी यहीं है हम भी यहीं है लेकिन किसी को दिखा निए उनकी वस्था को का हागय निए कहां गए कहां गए तो विरंधावन से खोषते ख्षते वो यहां पे आई और इस इस जगह पर इसी जबाइफ आके लोने लगी अच्छा कहां गए प्च्छी एक पॉधे सभी से सभी से पूछ हुआ है कंव्य को देखा है कंव्या देखा है कि इस जगह पर बैठके वो रोने लगी उनके आशुओं से भी अच्छा भी सबीधित सबस्सराइब निया कि जल सिंपल हो यहां साधारन कुछ आपने डाल वह नहीं है यह खुद राधारनी के आश्रूं से बना हुआ इसको मान सरुबर है यह ठीक सामने मंदर है यहीं पर राधारनी गादी पूजा में गादी पूजा भी आप समझ लोग क्या है दो तरहे कि सेवयं होती है एक होती है विढढे की सेवा होता है कोई भी ष्टैचू है कुछ भी हम लगा उनकी सेवा एक सेवया होती है नाम की सेवा बदानाम लिखके संत महात्मा असन्यासी पूजा को एक होती है गाधिपूजा जिन नाम को एक आसंत राधरणी का साथ देखके उनकी सेवा होती है जो यहां पर आप देखोगे यह पर कर देख तो महराजि ने इसके बारे में विस्तार से बताया और हमें भी बहुत अच्छा लगा तो आप भी यहां पर आईए बंदावन से थोड़ा समय अगर बंदावन आते हैं आप तो इस जगह को भी देखने आईए इस जगह को भी बड़ा महत तो है हाजी दोस्तो तो आपको दर्शन करा दिये मंदिर के और इस व्लॉग को ही एंड करते हैं अपको ब्लॉग अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को शेर जरू कर देना और कोमेंट भी करना अच्छा लगा बुरा लगा या कुछ मिसिंग थ और बस